है गाइस आज के इस वीडियो में आपसे भी लोग से बात करने वाला हूँ कि आखिर ये भोल्टेज क्या है क्योंकि आज के टाइम में जो भी इन्जिनियर्स फोर्म हैं इंडेस्ट्रिज में जॉब करते हैं उसे अपना वर्क के बारे में तो नॉलेज होता है लेकिन ये जो टर्म है वोल्टेज, पोटेंश, डिफरेंज, चार्ज, करेंट इसके बारे में भी आपको एक स्पेसिफिक नॉलेज तो होना है चाहिए तो वीडियो के साथ बने रहे हैं और बिना किस देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं ये बता दू कि ये जो फोल्टेज इसका दो टर्म और है जो की है पोटेंशिल डिफरेंट्स और एमफ तो आपको कभी भी कन्फ्यूज नहीं होना है अगर आपको ये बोल्टेज ना ब इंकिंगे वो और भी सार्फ हो जाएगा सपोज मानली जी एक राउंड सेप का पत्तर है जिसका वजन एक कोईंटल है और आपको अगर बोला जाए कि इससे धक्का लगाना है और आगे के और ले जाना है तो आप जो धक्का लगाओगे न वो है भोल्टेज गैस मैं आपक पानी किलने के लिए और जैसे ही अगर हम उस नल को खोलते हैं तो क्या होगा पानी जो है वो नीचे के तरफ गिरना स्टार्ट करें तो वो नल के तरफ जो फोर्स लगा रहा है ने वो गैस एक तरह का वोल्टेज है अब गैस मैं बात करता हूं अपने इंडिस्ट्री से र 415 वोल्ट पर जलती है तो गाइस हर एक जो मोटर्स बगेरा होते हैं उसका एक स्पेसिफिक रेंज होता है ओपरेट होने का तो गाइस यह जो 900 किलोवाट का मोटर है वो स्लिफ्टिंग इंडेक्शन मोटर है जो की अगर हम उसे 6600 वोल्ट सप्लाई देंगे तो उसका जो फूल एफिसियंसी है ना उस पे वो जो है का चलना है स्टार्ट हो जाएगा और सपोज हम मान लीजे कि हम वहाँ पर 6600 ना दे करके अगर हम वहाँ पर 415 वोल्ट देंगे फिर भी मेरा मोटर रन करेगी लेकिन 415 वोल्ट पे वो जो है उसका जो कॉपर लॉस आईरेन लॉ लॉस हिस्टिरिसिस लॉस जो है बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और उसका जो एफिसियंसी है वो फूल एफिसियंसी पे चल भी नहीं पाएगी और सपोज मान लीजे मेरे पास जो 2500 किलोवाट का मोटर है उसमें अगर हम 6600 वोल्ट देंगे तो क्या होगा कि वो मोटर का है वोल्टेज जो है एक फोर्स है जो की एक स्पेसिफिक रेंज हर किसी का फिक्स है अब बात करते हैं आखर इंडिया में जो है यह 220 वोल्टेज को ही हम लोग क्यों मान के आज तक चल रहे हैं 200 साल पहले की बात है कि UK में सबसे पहले जो है निकोला टेसला के दोवारा जो जो है वो थ्रीफेस अप्लाइब का इन्वेंट किया था जो की एसी पे था अब जो भी मोटर्स बगेरा थे तो वो चलाने के लिए जो है अलुमिनियम और कॉपर का कंड़क्टर का यूज होता है जो कि अभी भी हम लोग करते आ रहे हैं तो उस टाइम अलुमिनियम और मिलता नहीं था प्रॉब्लम यह हो रहा था कि अगर हम लोग 110 भोल्ड देखे किसी भी मोटर को रन करवा रहे थे तो हमारा जो कंड़क्टर है उसका क्रॉस सेक्षन साइट जो है बहुत ज्यादा लगता था तो इससे क्या होता था कि कोश्ट बहुत ज्यादा पढ़ ज्य करती है डबल और जो करेंट है वो कम कर दी है अगर करेंट जो है कम होगा तो हमारा जो कंड़क्टर का साही जो वह भी तो डिक्रीज हो जाएगी तो काई सिंपल सा मैथट बस सही है कि उसी टाइम वह 110 वोल्ड से 220 वोल्ड किया गया था अब गाईज आप सभी लोग को पत कर दी है तो जासे आज भी हम लोग जो है वह 220 वोल्ड को ही यूज कर रहे हैं तो गाईज अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिए नहे हैं तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ जरू करें ताकि उसे भी यह जो इल्क्रिकल इंजिनियरिंग से रिलेटर जो भी फैक्ट है पता चले तो गाईज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए अपना देहान रखें